आप सब को नमस्कार, आज मैं सबसे पहले जन सरोकार मंच टॉंक, और तेरी देवंदर जोसी जी का भाहर व्यक्त करना चाहता हूं, जिन्होंने मुझे ये मंच उपलब्द करवाया है, और इसी के मदम से मैं आप सब की, आप सबसे मुकातिब हूँ, मुझे बोनने के लिए जो विशे दिया गया है, वह है कुछ किस्ये, कुछ कहानिया, इसके अंतरगेत में कवी लेखक विचारक, स्री रामतार सर्मा के बारे में कुछ परसंग आपके सामने रखूँगा, इसके बाद समय बचा तो कुछ अन्य परसंग पर आप से बात जित करूँगा, रामतार जी के बारे में जहां तेक मुझे याद है, 1962 में जुन-जुनों से समय विचारों के लोगों ने, पांच्छ लोगों के टीम ने एक सापता ही का ख़़ार राहुल सुरू किया था, उसमें मैं निकटवर्थी अपने गाउं की स्कूल में साथ में कलास में पढ़ता था, राहुल का परसार परसार गाउं-गाउं में हो गया था, साइद ही कोई गाउं बता हो जहां कि एक दो परसी नहीं जाती हो, हमारे परदाना जापक थे जैदेव जी, जो सरकारी नोकरी में थे, लेकिन परदे के पिछे इस तीम से सक्रिय लूप से जुड़े हुए थे, उनके कारण परदे की स्कूल में राहुल की परदियां पहुंचने लगी, अख़बार के परदी इतना उस्षा था, कि गाओं के कुछ लोगों ने सोयक के रूप में बाजरे की बोली तक राहुल की टीम को दिया थी, अख़बार और साइसे किताबे पढ़ने के लुच्टी मेरी राहुल को पढ़करी पदा हुई, तभी एक दिन जब सुबह हम सातर इस्कूल में आये, तो पता लगा कि राहुल टीम का कोई व्यक्ती स्कूल में आया हुआ है। कक्षा लगने पर जैदेव जी के साथ जो व्यक्ती हमारी क्लास में आये, उनका नाम राम अतार सल्मा था। सफेद महिंद होती, सफेद जग कुड़ता, पैरों में चप्पल, गुहुंगराले बाल और आंखों पर तस्मा। पहली नजर में मुझे बंगाली भद्रपुर्स जान पड़े। जैदेश जी के द्वारा प्रिष्ते कलाने के बाद पता लगा कि यह राम अतार सर्मा है, जो रावल के अकवार के सर्वे सर्वा थे। उन्होंने हमें बताया कि राम अतार लेकत कवी और विचारक है और रावल अकवार में जो छपता है मेटर वो सभी इनी के हाथों से गुजरता है। इस अकवार में एक वेंग्यात्मक इस्तम छपता था खोजी मिले गुमकड से। वो हम चात्रों के लिए बहुत लोप्री इस्तम था। अकवार आते हैं मतों कम से कम सब से पहले खोजी मिले गुमकड को ही पढ़ता था। जैदेव जीन बताया कि इस इस्तम को लिखने वाले व्यक्ति रामवतार सर्मा है। सुनकर हम चात्रों ने कक्षा में तालियों से उन्जाय मान करके रामवतार जी का स्वागत किया। बाद में रामोतार जी बोले उनकी जदेव जिन बहुत परसंसा की थी, इसलिए वो एक संकोच बहे आवरन में काफी देर तक कहते रहे कि मेरी आवसक्ता से ज़्यादा परसंसा की गई है, और फिर उन्होंने काफी देर तक हम लोगों से बात चीत की, हमने स्वाल उन्हों जब स्वाल करने के लिए कहा तो रामोतार जी से किसी लड़कें स्वाल नहीं किया, तो मैंने पुछा कि खौजा एमद अबास और कर्शन तंदर के लेखन में क्यांतर है, रामोतार जी ने इसका जबाब दिया कि दोनों लेखक हैं वो वामपन्थी विचारदा रहे हैं, लेकिन खौजा एमद अबास फिल्मी जगत में हैं और कर्शन तंदर वो पुर्ण का लिख लेखक हैं, तो इस तरह से पहली बार रामोतार जी को मिन देखा, उनसे बात चीत हुई, उन्ही दिनों एक बार रावल समय पर नहीं आया, तो हम दो लड़के जुन दिनों आये, और रावल के प्रेस में गए, वहां रामोतार जी हमें मिल गए, अख़वार तो तयार नहीं था, लेकिन वो हमें एक रेस्टोरेंट में ले गए, और हमें दही की लच्ची पिलाई, पहली बार मैंने गाउं से आके सहर में, रामोतार जी के साथ में लच्ची उस दिन पी थी, और उससे उनके व्यक्तित्व का पता लगा, कि दो अंजान लड़के स्कूल के, जो जान हमारा कोई पिलते भी नहीं था, तब भी उन्होंने हमें सम्मान दिया, और बाद में अख़वार बेज़ दिया, अख़वार को पढ़ने से, और अन्य किताबों को पढ़ने से, मुझे भी लिखने की एक जिग्यासा हुई, और मैंने एक लेख लिख करके रावल में बेज़ दिया, वो लेख बाद में रावल में छपा, और जिज दिन जदेजिन मुझे बताया, कि रावल अख़वार में लेख छपा है, तो मुझे बड़ी खुशी ही, यह मैं समझता हूँ कि रामोतार जी की देन थी, जदेव जी और रामोतार जी का मेरे जीवन में बहुत बड़ा परवाव पड़ा, जहां जदेव जी स्कुल में किताबे विभन, किताबे लेख को गिले जाते थे, और अख़वार बगाते थे, रामोतार जी ने उसको आगे बड़ाया, और जो मेरा लेख लिखा उंच्छपा, तो उस दिन के बाद में राम उतार जित से मेरा प्रिते दिन प्रिते दिन बढ़ता चला गया 1963 में राउल में एक खबर छपी थी जिस से शेखा और चंचल में तहल का मत गया था खबर का शीर्शक था अल्लाओ दिन खील जिया पुनर जनम पद्वने की इद्धत खतरे में जोंजनों के एक लेक्टर थे जिनके बारे में ये खबर थी और वो रंगीन मिजाज के थे उनके खबर ये बहुत एक लंबी स्टोरी रामातार जीन ठापी थी जिसके बाद में यहां का दिला परशासन और नेता लोग उनके बहुत खिलाफ हो गए उनको मारने की दमकी दीगी लेकिन रामातार जी बिल्कुल भैवीत नहीं हुए और उन्होंने दो तीन अंक में लगातार इन लोगों के बारे में लिखा और वो इनका कुछ नहीं विगाड सेके संपादक के रावल के संपादक से सुमेर सिंग परकासक से विश्वेशर सिंग और अन्य पांच्छा लोग से एक पूरी टीम थी गाउं गाउं में लोप्री हो गया था अकवार बहुत ज़्यादा तो अकवार ने जन सहयोग से अपनी प्रेश भी खरीज ली बाद में और इसको शिक्र में लेजाने की का फैसला किया उसके बाद में मैं 65 तक मेरा इनसे संपरक राम वतार इसे लेकिन 65 के बाद में मेरा इनसे संपरक नहीं हुआ क्योंकि मैं दूसरी दिगत ला गया और कुछ दिनों कुछ वस्तों तक मैं इनसे अलग रहा देकिन इसे बीच जुर्बाग्य से इस टीम में आपस में मन मुटाव हो गया और ये छिन मिन हो गई जिसके कान अकवार भी बंद हो गया जहां तक मुझे याद है ये राउल साइद पांच से साल चला और उसके बाद में बंद होने से बहुत ज़्यदा नुकसान रामतार सर्मा को हुआ क्योंकि वो एक अच्छी बिली नोकरी एगरिकल्टर अफसर की छोड़ के आये थे और वो एक मातर विक्ते ऐसे थे जो अपनी नोकरी छोड़ के आये थे और जब ये आपस के जगडे के कारण अखवार बंद हो गया तो राम मुतार जी एक तरह से ठगे से रह गया और उनके सामने आर्थिक संकट खड़ा हो गया और मुझे लगता है कि राम मुतार जी उस टाइम मैं सुस्वा होगा कि उन्दन दिन वोकरी सोड़ के बहुत बड़ी गलती की बीच बीच में मुझे उनके बारे में सूचना मिलती रहती कि खेतड़ी जहांके वो रहने वाले थे खेतड़ी कोपर प्रोजेक्ट की टेड यूनियन में वो काम कर्चे रहे और वहां के वरकर के बीच वो इतने लोग प्रिये थे कि उनका नाम पढ़ गया था राम मुता प्रत्यागी बाद में एक अउसर पर उन्होंने जहपुर से सापता एक प्रस्त मुमी सुरू किया अखवार जो बहुत सरा गया था लेकिन दुरभाद्य से और ये एक बड़ा मुद्दा होता है पैसे का तो मुझे लगता है कि वो आर्थिक रूप से कमजोर होने के कारण और कोई टीम नहीं बनाने के कारण वो अखवार को सला नहीं पए और ये अखवार भी बंद करना पड़ा एक लंबे अंतराल के बाद 1931 में रामोतार जी से मेरा अपने संपरक हुआ उसमें मैं भी बेरोदगार था एक नोकरी करता था फोज की वो छोड़ के आ गया और रामोतार जी भी दुंदुलों में रहने लग गये थे और उनों लेक सापता एक पतर आलचाल शुरू किया ये अखवार भी बहुत लोग प्रिया था लेकिल इसके साथ भी वोई दिक् नहीं बनी रामोतार जी शंकोती थे पैसे आये नहीं तो ये अखवार भी जहां तक मुझे यादा तीन-चार साल चंदने के बाद में बंद करना पड़ा भी दुंदुलों में उनका रहने का ठिकाना बहुत एक मत्पूत था उनके परिवार के थे गोकलतन सर्मा खेतली के जो दुंदुलों में सुक्की चाह की दुकान करते थे तो रामोतार जी उनके पास ही लगबग रहते थे और वोकलतन सर्मा रास्तान पत्र का राष्ट दूत नवजोती के एक मत्तर संबाद दाता थे दुंदुनी सरफ से तो यहां रामोतार जी उनके साथ रहने लगए और यदा कदा वो अखवारों में अपने रचना ही बेशते थे मैं नौंबर 1901 में मैं भी धुंदुनों आ गया था एक कमरा लेकर रहने लगा और तब रामोतार जी से मिलना धुनना खुब हो गया हम दोनों साथ साथ जिला पुस्तकाले में जाते वहां गंटों बठे रहते थे पढ़ते आपस में भैस होती उस टाइमें जुन जुन पुस्तकाले अच्छी साहिते किताबों का बंधार था और अनेका खवारों के अलावा सारी का धर्म्यूग साबताएक हिंदुस्तान ज यहां पर खास प्रभाविय अपड़ा की रहमोतार जिन मुझे खास तोर से प्रेणा दी कि आप सारी का को पढ़ो ताकि समकालें साहिते से साहिते से आप रूब रूब हो और बीत-बीत में हर जो मेटर छपता लेक छपते का अन्या छपती उनके बारे महां आपस में डिस करते रहते हैं इसी दोर में मनें मेरी पर्थम किताब करांतिगार बगुतिवाई लिखी जो रामोतार जी को दिखाई ये करीब सोपेजी किताब थी उन्होंने इसको काफी सरा और उन्होंने कुछ तंसोदिन मुझे सुजाए उनके अनसार मनें री राइटिंग की और ये किताब सोबाग्ये से दिल्ली के प्रकासक इंदी पॉकेट बुक नहीं चापी और उस टाइम के इसाब से जो इन्होंने मुझे रोलिटी के पैसे दिये वो रामोतार जीन बताया कि ये एक अच्छा पेमिंट है मुझे तार बाए और यहां दुन-जूरों रहते मैं एक उपन्यास लिखा पाफी लमबा उपन्यास था लेकिन वहने कभी चपवा नहीं सका क्युकि मेरा यह विचार था कि इसको रिराइटिंग करके दुबारा छपाऊंगा, वो मैं संसोदन या रिराइटिंग कभी करनी सका और वो पढ़ा ही रह गया, इसी दोर में मैंने एक कहानी लिखी भूख नाम से, और वो रामवतार जी दिखाई, तो उन्होंने दो तीन मुझे ताकि मैंने भी मेरी पर्थम कानी भूख के नाम से लिखी, आपको क्या पता लगा कि आपने भी इसको नाम भूख रख दिया, यह संयोंग मतर था, उनके कहने करने करने सार मैंने संसोदन क्या कानी में, और बाद में यही कानी मेरी पर्थम कानी उनीसो तोतर में सारिका मे पड़ी छपी जिससे मुझे बहुत खुशी यह भी देनमसारी रामोतार जी की मानता हूं इसी दोर में हमने यत्य किया कि टीम बना करके जुन जुन से सापता एक जो आवचाल अखवार था हुनका वो दुबारा शुरू किया जाए तो एक दिन हम इसी बाबत विचार में मर्श करने क्योंकि जो रावल अखवार की टीम थी वो तो इदर उदर विखिर गई थी एक हमारे विशुषनिय थे जदेजी जो मेरे एड़मास्टर रहे वे थे हम उनके गाम गए और पैदल चलके मंडाव से तीन चार किलो मिटर था उनका गाम वहां पैदल रात को हम गए कच्छे रास्ते से और वहां गए तो जदेजी मिले नहीं तो हमें बड़ी निरासा हुई क्योंकि उनके गर्मे और हमें कोई नहीं जानता था जैकिन उनकी मेसेज ने हमारा बहुत सम्मान किया और रात को हम वहीं रहे शुबह भी उन्होंनों खाना खाने के बिना खाये हमें दाने नहीं दिया फिर हम देजी इस्कूल में गए और वहां यह तैक किया गया कि एक प्लान बने कि कैसे अक्वार को शुरू किया जाए किन किन लोगों को जोड़ा जाए इसका बाहर राम मुतार्जी पर डाला गया यह 1922 की जनुरी फर्वरी की बात है तभी राज्तान विदान सभा के तुनाव गोसित हो गये थे राम मुतार्जी उन तुनाव में लग गए वो कॉंग्रेस से खेतरी की टिकट साते थे और वो दिल्ली और जैपूर के बीच में रहते थे दो हमारा उस ताएं दोरान साथ नहीं रहा और जो पलान अक्वार के बारे में हम बढानात आते थे वो नहीं बन सकी इदर मेरा भी सेलेक्शन डार्क विवाग में हो गया राम मुतार्जी उद्व ये पता लगा तो वो उन्होंने बड़ी कुछी जाहिर की और उन्होंने कहा कि ये नोक्री जुरूर करो उनका ये मानना था साइद अपना अनवय के कारण कि लेखन जो है वो नोक्री के साथ-साथ करोगे तो अच्छा रहेगा अगर आप बिलकुल नोक्री निर्वर होगे तो बहुत मुश्कल होता है हाँ सत्यान जी कह रहे हैं कि रामउतार्जी के संपर्क में मैं भी था तो सत्नायन जी से उस ताइम मेरा तो परिटे नहीं था सत्नायन जी लेकिन मैं एक बार जैपूर गया था तब वो एमाई रोड पर एक प्रेस में मुझे ले गए थे जहां साइद आपका अख़वार सबता था खबर नवीश या भकत कुछी इस तरह का नाम था और सब उन्होंने बताय था कि सत्नायन साइद मुझे जांता कि याद है सत्नायन सिंग कहते थे कि सत्नायन सिंग है अख़वार को निकालते हैं तो मैं मेरी सर्विस लगई मैं गंगा नगर में अपॉंट्मेंट हो गया और बाद में रामोतार जी फिर एक बार आलताल को सुरू किया उन्होंने सापताहिक को और वो दो-तिन साल यहां चले चला अख़वार उसके बाद वो परिवार सही थे जैपूर में एक मेले कौर् और उन्नी सो उन्यासी में मेरा वित वादला जैपूर हो गया था तो उस दोर में रामोतार जी से खूब मिलना हुआ और उन्नी की मारफते मेरा प्रिते वेद व्यास, दुश्यन तोजा, हैज के व्यास जैसे अनेक लेख को और पत्तर कारूशन उन्हों कराया रामोतार जी इस दोर में उनकी रतने राश्तान पत्तरिका की तो मुझे जानकारी है, साइद राश्तु नवजोतिम भी छपती थी, कविता ये छपती थी, तो वो शिर्फ रामोतार ही लगाते थे, शर्मा नाम नहीं लगाते थे, वो कहते थे कि राम आवतार भी नहीं, राम आवतार इस तरह वो लिखते थे, और दिल में दो तीन दिन से हमारा आपस में संपरक होई जाता था, मैं भी वहीं जालू पराम रहता था, बाद में, 1989 में, जुलाई में मैं जुंदुन आ गया, और जुंदुन आने के बाद में, रामोतार जी जब तब जुंदुन आते थे, तो यहीं गोकल जी के पास उनका ठिकाना होता था, कभी मेरे पास में रहते थे, यह उनके बहुत कड़े संगर्ष के दिन थे, और मुझे लगता नहीं, मुझे यह लबनासूस होता है कि साइद सेखरिट द्वारा काम समाडने के बाद में, उनको कुछ तैन मिला होगा, बाकि उन्होंने अपने जीवनों बहुत संगर्ष कि कि उन्नीस सो, उन्हासी के बाद में, बीच मीच में हम विचार करते रहते थे कि, अलांकि में नो करीब में था लेकिन भाई के नाम से हमने एक अख़वार निकालना, निकालने की योजना मिलाई, जिसमें रामोतार जी भी सामिल थे, तब हमने एक टाइटल लिया यस पाल के नाम से, और साब्ताइक जोन्दू, यस पाल जोन्दू से सुलू किया, जिसमें रामोतार जी की बराबर रतने चपती रहती थी, उन्नीस सो, छियासी में, ये अख़वार, पहले अंक से ही हमारत जब्त कर लिया गया था, एक बार, और बाद में, हमने केस मुख्दमा करके इसको दुबारा सुलू करवाया, और उस दोल में, रामोतार जी बराबर इसमें लिखते रहते थे, उन्नीस सो, छानम में, मैं, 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 चोदरी तरण सेंग के रक्तित्व से, उनकी कर्मटस्ता से, उनके इमान दारी से बहुत परवावित था, तो 1906 में मैंने, चोदरी तरण सेंग के जीवन पर आधारित, एक पुस्तक लिखी थी, एक और कभीर, उनकी जीवनी का पहला भाग था, और ये किताब रामुतार जीन पढ़ी, तो वो बड़े खुस्त वे, और फिर वेदव्यास को, वेदव्यास को लेकर कहें, धुंदुनों में, किताब का विमोतन हुआ, और उसकी भी एक अजीव कहानी है, कि एक और कभीर दमन नाम रखा, और वेदव्यास को लिखा, कि आप इसको विमोतन, इसका विमोतन कीजिए, चोधरी चर्ण सिंग के जीवन पर आधारित किताब है, तो उन्होंने, जहां तक मुझे याद ऐसाइद ये लिखा था, कि कहां चोधरी चर्ण सिंग, कहां कभीर, आप किसी और से विमोतन करवाईए, तो मैंने रामोतार जी से कह करके, ये किताब के कोपिवन के पास बिजवा दी, वेद व्यास के पास, और उसके बाद में वेद जी का लंबा पत्तर आया, कि मेरी गलती हो गई, और किताब बहुत अच्छी है, और अब आप जब भी कहोगे, मैं दुन-दुन आने के लिए तियार हूँ, और वो रामोतार जी साथ, दुन-दुन आये, और किताब का भी मुस्तन किया, मैं मैंने स्विच्छा से रिटार्मेंट रे लिया था, डाक उबाग से, और दुन-दुन कोर्ट में वकावत करने लगा, इनी दुनों दब भी रामोतार जी दुन-दुन आते तो कोर्ट में दुरूर मिलने आते, कोर्ट में द्रम काम कर रहा था, इसी दौर में, चोजरी तरन सिंग के दूसरे भाग, देख कभी रा रोया, पुस्तक भी छप गई थी, ये भी रामोतार जी के कहने से, लोकाईत प्रकाशन ने छपी थी, और ये बड़ी पुस्तक थी, पांसो पेज़गी, तो इसका एक बार तो ये तय हुआ था, कि बाई जैपूर में इसका विमोतन करेंगे, लेकिन बाद में रामोतार जी नहीं मुझे बताया, कि वहां कुछ लोग हैं, वो उनके पूरो अगर है, तरण सिंगे परती, इसलिए ये यहां ठीक नहीं होगा, तब उसका विमोतन जुन्दूनम किया गया, वकालत के बारे में, मैं जदा इच्छुग नहीं था, जो महौल देखा, मैंने ये पाया कि यहां, मैं अड़्जेस नहीं हो पाऊँगा, और दूसरे डाट्र गाशिराम थे, उन्हों भी मुझे ये कहा, कि आप वकालत से छोड़िये, और लिखने में ज्यान दीजिये, तो तब मैंने कोर्ट में दाना बंद कर दिया, और पहले तो डाक्टर गाशिराम धी की जीवनी लिखी करोड़ पती फकीर, और उसी दोर में, हमने एक अखवार सापता एक निकालने का तै किया, कि नया अखवार टाइटल लेके, जिसमें रामोतार जी को प्रधान संपादक बनाने की बात थी, बात की बात, ये एक अखवार का टाइटल में मिल गया, और पूरी सैयारी हो गई, लेकिन रामोतार जी जब पुछ से आ नहीं पाए, बाद में पता लगा, कि उनकी तव्यत खराब है, तो पहला आंक अमने निकाल दिया, लेकिन बाद में उनका मर्च्यू का समाचार मिला, तो मुझे बहुत अफसोस हुआ, और उस बारे में, जो मैंने बात की बात में लिखा, सर्दान दली सोरूप, वो मैं आपको प्रड़ के सुनाता हूँ, अखवार में, ये अखवार है, बात की बात, तो इसका सीर्सक है, कल्यूग में राम अवतार, एक फककड कभीर, गुमककड वेक्ति राम अवतार, राम अवतार सर्मा, राम अवतार त्यागी, कभी विचारक, साहित्यकार, पत्तरकार, सलाकार, इसकफ का जन्रल सेकेटरी, CPI का पूर्व नेता, ट्रेड उनेता, व्यूए का अनंद का भक्त, एक चलती-फिरती संस्ता, एक जन्नानलोदर्न का हिस्सा, खेतरी का मूल भासिंदा, वर्षों से जेपूर रहने वाला, दिल्ली में कारियरत, बार-बार छेखाट एंचल में चक्कर लगाने वाला, एक यायावर, आकर्शक व्यक्तित्वे, रहसे में पर्शिक्षन, कुछ तलास्ती आखें, जितना चुप उतनाई बेलगाम वक्ता, राहुलो नागारदुन उससे भी पहले कबीर की परवप्रा को निभाने वाला दिर्वंद कलाकार रामोतार, जो अब वर्तमान से बूतकाद हो गए। जिस दिन पत्रकार गोकलतिन सर्मा ने सूतना दी, कि ये रामोतार नामक सक्स, अब कभी भी हमसे बात नहीं करेगा, ने जगड़ेगा, ने बहस करेगा, ने कोई सला देगा, ने निरंतर लिखने के लिए दबाव डालेगा, तो मैं सुन रह गया। कैसे यकीन हो? मुझसे वायदा करके गए, कि अब दुन-दुनों में स्थाई लूप से रहेंगे, बात की बात के परदान संपा देखोंगे, या एक सहर जी के साथ वेबसाइट इस्तापित करेंगे. उनके आस्वासन पर बात की बात सुलू किया गया था, उन्होंने अपने सेंस्मन दारवाई के लूप से लिखने की हामी वरी थी, अपना पुराना कोलम, खोजी मिले गुमकट से, को पुनर जीवित करने का वायदा किया था, इसलिए खबर मिलते हैं, इमानों में चीप कर बोला, ओ सर्ष्टी के रतियता, तेरा ये निर्ने अतिंत कुरूर है, अरे ये भी कोई बात हुई, इसलिए हम एक सब्ता तक जैपुर नहीं गए, पता नहीं मुह में पान दबाए, कब गुरु देव जोला रटकाए आ जाए, और कहें कि खबर तो एक मजाग थी, क्योंक का लाल जीकर तो दिखाए है से, और जब जैपुर गए है तो विश्वास करना पड़ा, कि अब की वार्वे मोज को सक्मा नहीं दे पाए, सेंतिस वस्ते परिते था रामोतार से, उसमें कर्शी दिखारी के अपनी नोकली को लात मार कर, रावल के करता दरता बने थे, हम कि सोर्थ सात्र रावल का इंतजार करते थे, बाद में साबता एक हालचाल और प्रिष्ट भूमी निकाली, तोराय से आगे काव्य संक्रन का हिसाब ने, अनेक कविताय अख़ारों बेज़ कर पारिशर्मिक लिया, अब अंग्रेजी पत्रिका, M.A.T. के संपादक थे, लिखने की धुन स्वार हुई थी, इसलिए डाक्टर से बाद इसमें कहा था, कि लकवा गर्ष चरीर के ठीक होते ही, निरंतर लिखूंगा, बात की बात प्रार्म करने के लिए, मेरे पिछे पड़ गए थे, लेकिन जब शुरू किया, तो मैं दान छोड़ गए, रामोतार जी, आपने हमारे साथ दोखा किया, आपको ऐसा नहीं करना थे था, बले यह आपना आए, आपका कोलम, खोजी मिले गुमककड से, हमने सुरू करवाया है, तो आपको तिदाने के लिए, रामोतार एक ऐसा दान जीवन जीकर, साधान तरीके से तले गए, हम सब के लिए एक तुनोती ठोड़ गए, कल्यूग में हुए इस रामोतार को, एक व्यक्ती, एक यूग को, यूग के समापन को कर्चगे, कर्चगेता परण परणाम, ये सर्दांदली सुरूप मने लिखा, और बाद में मने खोदी मिले गुमकडे से नामक एक वेंगे संगरा भी लिखा, जो रामोतार जी को समुर्पित किया गया है, प्रामोतार जी के बाबबत तो ये किस्था समझिये, सेंस्पन है, वो पूरा हो गया है, मैं एक दिल्चस्प अपनी बातें थोड़ी बता देता हूँ, मैंने एक कानी लिखी थी, क्रान थी के एक रात, और ये मैंने हंस में छपने के लिए बेजी थी, हंस इससे पहले हमारे जो बात की बात अखवार था, हुष्म एक मने छाप दे थी, और फिर कुछ संसोदन के साथ था हंस में बेजी थी, तो ये हंस में बात की बात में छपी थी, फिर उसमें मनस होता है कुछ और संसोदनों ओना थी, यह कानी को सत्नेयर जी तो यहां बेठे हैं, सुन रहे हैं कानी को मैं सबसे कठिल विदा मानता हूँ, तो बार-बार मैं जब भी कानी लिखता हूँ, बार-बार मैं उसमें संसोधन करता हूँ, रे-रैटिंग करता हूँ, बात की बात में खपने के बाद में ये तो लोकल अख्वार था तो मैंने संसोदन करें के हंस में बेच दिया हंस से राजेंदर जी थे उस त्यम उनका जबाब वापिस लोटा दी उनोंने k", ये कानी हंस में पहले घप सुझती है कामरेट का को्ट नाम से मैंने कामरेट का कोट कानी नहीं पड़ी थी मुझे पता नहीं था कि मैंने इधर उदर तलास भी किया बात-बात वो मिल भी गई थी लेकिन दिल्चस्प जो वाकया वो यह है कि जब बात की बात में एक क्रांति एक रात छपी तो यहां के दो वामपन थी करमचारिओंगों संख्षण है वो उनका नेता मेरे पास आया पांच चार दिन बाद में और उन्होंने कहा दो कानě लिख़ी है इसकी यह जो ठीम है यह आप को कैसे मिली कांसे मिली किसने बताई मन कहा कैसे यह तो मेरी कल्पना मुझे किसी नहीं बताई तो उन्होंने कहा कि नहीं यह गटना अमारे संक्षन में हो तुकी है इस तरह की जो आपने लिखा है और आपको किसी नहीं अमारे करमचारी नहीं बताया है तो मुझे बड़ा आश्चरी हुआ दू एक तरफ तो करमचारी संक्षन कह रहा है कि कानी आपने जो लिखे हिए अमारे संक्षन में गठित हुई है दूसरी राजेंदर जिनिये कहा कि यह कानी पहले छप चुकी है तो मुझे बड़ी इस बारे में आश्चरी हो रहा था उन्हीं दिनों चुनू में एक साहितक कार्यकरम था और वहां कार्यवाग संपादक संजीव आये थे तो मैंने यह दूनूं गठने उनको बताई कि एक तरफ तो आप कहते हैं कि काम रेट का कोट है वो सब चुका है उसके उसके अंसार यह आपकी कानी है और दूसरी मैंने का जुंजलों में जो करमचारी संक्ठना उन्होंने का कि हमारे उपर लिखी दी है तो वो बड़े अंसे और फिर उन्होंने का कि ठीक आप दुबारा बेज़ दो कानी को आला कि वो दुबारा मैंने नहीं बेजी तो कई बार मैं यह कहना चाता हूं कि एक बगवान के नाम से चली थे कहनी का नाम मुझे याद नहीं आ रहा है तो उस पर भी काफी विवाद भा था तो यह एक किस्था मेरी कहनी के बाबत है दूसरी हम दोगे तो मैं अपने जो मन की बात है एक तो मन की बात हम सुनते सुनते बोर हो गए मैं अपने मन की बात यह अपने साहिते मित्रों से लेकों से कवियों से कहना चाता हूं कि यह दो समय आज का यह बहुत कठिन दोर है और एक तरह से हम अंदकार से गिरे हुए है और मनमानी लोगतंतर में इस्तरे की मनमानी मेरा ख्याल है पाकिस्तान जैसे मुलकों में चलती है वाँ फोजगी चलती है नाम का ही लोगतंतर है लेकिन एक लोगतंतरिक देश में इस्तरे का चन्रा बहुत मुश्किल होता है और तूंकि सारी मीडिया और विपक्स बंटावा है, कोई ज़्यादा आसादनक नहीं है, तब लेखक और कभियों की जिम्मेदारी अधीक बढ़ जाती है, और जिस तरह से राजिंदर यादव कभी लिखते थे, कि साहित्य में सन्नाटा है, मैं उसको थोड़ा बदल के कहना चाहते हूं कि साहित्य में आजकर खुष खुष फहमी है, हम लिख लिए, मैंने लिख लिए, पांक चार मेरी मंड़ी के लोगों को दिखा दी, पीट ससपा दी, कहीं छपवा दी, हम खुष हो लिए, मेरा ख्याल है, कि यह हमारी भूमी का नहीं है, हमें गंबीरता से अपनी जो लिखन है, उसके बारे में सोचना पड़ेगा, क्योंकि आम जनता है, वो बहुत मुश्कल के दोर में है, किसान है, मजदूर है, बेरोजगार है, बहुत मुश्कल है, जो जिन डाक्टों पर फूल बरसाए गए थे, उनको तनख़ा नहीं मिल तो मैं यह करना चाहता हूँ, कि हम जो लिखें, एक नए सीरे से लिखें, आम जन की तकलिफों का आगे लाएं, और यह जो एक कुठारा गात हो रहा है, उसके उसके उपर सोच करें, तभी हमारा लेखन सार्थक हो सकेगा, ऐसा मेरा वितार है, और मुझे लगता है कि आप इस पर सोचेंगे, जहां तक जदा परतार परतार का, मैं अलग रहा हूँ, परतार परतार से, अभी प्रगृतिश्टी लेख संग से दूड़ने के बेदव्यास दूड़ा वा था, लेकिन, मैं उस टाइम में आमने जो संग्षन मिलाया था, मै मैं उसमें कोई पता दिकारी नहीं था, मैं और अब चूँकि यहां जैक्स बना लिया गया, फिर दो तिन गवर जैपुल से ले गए, तो अपने लेखन के बारे में, मैं थोड़ा सा आपको जानकारी दे दूँ, यहां मेरा उद्दिश यह जो है, कि मन्स बगत संग के जी जन्त है जुन जनों में, उनकी जीवनी लिखी है, दो उपनियास लिखे हैं, और राजनितियों लिधियास के अपर तीन चार किताबे हैं, इस तरह से कुट मिला के मने करीब पंदरा किताब लिखी है, मेरा ये मानना है कि जो आम जन्ता के मुद्दे हैं, वो चाए कानी के मारफद लेएं, आप निबंद के मारफद लेएं, उपनियास के कैसे भी लेएं कभी ताके मद्दम से लेएं, लेकिन उन पर हमें द्यान देना थीए, और उसी को आगे लाना थीए, ऐसा मेरा विचार है, एक में जो बता रहा था आपको कि राम अलतार सर्मा नहीं लगात आखरी दिनों कहते हैं, मैं सिर्फ राम अतार ही लिखूगा, और उसका परवाव मेरे पर भी पड़ा था, तो मेरी दो सुलू की दो किताबें चपी हैं, वो सिर्फ राजेंदर सिंग के नाम से ही चपी, बाद में डाटर गासिराम ने मुझ पर दवाव बनाए कि भई कि पैचान बने, तो तम मने राजेंदर कस्वा के नाम से लिखना सुलू किया, हाला कि गोच्टर लिखने का मतलब यह नहीं है कि हम जातिवादी या गोच्टर को आई लाइट व्यादा करते हैं, लेकिन आज भी मुझे, जैसे सत्नाय नाम है, कैलास मनर है, उमा है, यह न अगलब यह नहीं है कि गोच्टर कोई लिखता है, तो वो जातिवादी है या गोच्टर में विश्वास करता है, लेकिन एक लेखक का अगर इस तरह लिखता है, कमलेस्वर हैं, यसपाल हैं, जैनेंदर कुमार हैं, तो इस तरह के नाम वास्तम में बहुत ही प्रेना देने वाले होते हैं, और आप सबने मेरी बात सुनी, रामोतार जी को अमने आज याद किया इस बहाने, इसके लिए आप सब का आभार, एक बार फिर जन सुरोकार मंत टौंक और देवेंदर जी दोस्ति को के परति मैं पर्टे किरता पर किरता हूं, कल्चे समस्काशप टौंक आप सिल्टे हैं, एक जर का झाले हो अत बादे कर